एक बार की बात है, एक जंगल में एक हाथी रहा करता था जो कि बहुत ही दुष्ट था। वो जंगल के बाकी जानवरों को बहुत परेशान करता था। जंगल के सारे जानवर उससे बहुत परेशान रहने लगे थे, लेकिन वो उसका कुछ कर नहीं सकते थे क्योंकि हाथी आकार और ताकत दोनों में ही उनसे बहुत बड़ा था। एक दिन वो हाथी कहीं जा रहा तो उसे रास्ते में एक पेड़ दिखा। उस पेड़ पर कुछ चिड़िया रहती थी तथा उनके घोंसले भी थे जिनमें उनके अंडे थे। इसके अलावा उस पेड़ पर और भी कई जानवर रहते थे, जैसे कीड़े, मक्खी और गिलहरी आदि। उस पेड़ को देखकर हाथी ने उनसे शरारत करने की सोची। उसने अपनी सूंड से जोर जोर से पेड़ की टहनियों को हिलाना शुरू कर दिया। उस पेड़ पर रहने वाले सभी जानवर बहुत डर गए और उन्होंने जोर जोर से आवाज़ें निकालना शुरू कर दिया, लेकिन हाथी ने उनकी आवाज़ न सुनी। वो टहनियों को हिलाए जा रहा था। चिड़िया अपने घोंसले और अंडों को बचाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो सिर्फ अपना घोंसला बच्चा पाई। उसके अंडे नीचे गिरकर टूट गए। ऐसे ही बाकी चिड़ियों के अंडे भी टूट गए। सारी चिड़िया उड़कर दूसरे पेड़ पर चली गई। कुछ देर बाद हाथी भी वहां से चला गया। सारी चिड़िया वहीं बैठ के रोने लगी और कहने लगी कि वो इस हाथी को नहीं छोड़ेगी, इसने हमारे अंडे तोड़े हैं। उनमें से कुछ चिड़िया ने कहा कि हम उस हाथी तब सभी चिड़ियों ने उससे कहा कि हम उसका क्या कर सकते हैं। तब कौवे ने कहा कि एकता में बल होता है, हम सब साथ मिलकर उसे सबक सिखा सकते हैं। कौवे ने कहा कि मेरा एक दोस्त मेंढक भी है, हम उसकी मदद भी ले सकते हैं और हम कुछ और दोस्तों की मदद भी ले सकते हैं। उसकी बात सुनकर कुछ चिड़ियों में हौसला जाग गया। उन्होंने कहा कि हम भी इस काम में मदद करेंगे और हमारे कुछ दोस्त भी थे उस पेड़ पर, जैसे गिलहरी और मक्खी, वो हमारी मदद करेंगे। फिर वो सब जोश के साथ हाथी को सबक सिखाने के काम पर लग गए। उन सब ने एक प्लान बनाया और जब हाथी सो रहा था तो मक्खी और गिलहरी को उसके पास भेज दिया, जिन्होंने उसकी नींद खराब कर दी। हाथी ने जैसे ही अपनी आंख खोली, कौवे ने अपने बाकी कौवे दोस्तों के साथ मिलकर हाथी की आंखें फोड़ दी, जिससे हाथी को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। वो इधर उधर भागने लगा। चिड़िया भी उसे चोंच मार के खाई की और भगाने लगी। हाथी खाई की और जा रहा था, तभी उसे आता देख मेंढक जो वहां उसका इंतजार कर रहे वो आवाज निकालने लगे। मेंढकों की आवाज को सुनकर हाथी को लगा कि वहां एक तालाब या नदी है। उसने ये सोचकर छलांग लगा दी और मर गया। अब जंगल के सारे जानवरों को उससे छुटकारा मिल गया था। अब वो खुशी से अपना जीवन बिताने लगे। सीख। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि एकता में बल होता है। यदि हम सब एक साथ मिल जाए तो कोई भी काम बड़ा नहीं है। हम एक साथ बड़े से बड़े काम को आसानी से कर सकते हैं।